की मोरी गागरी सासू माने मोल दिलाई रे। तो दोस्तों, आज की जो वीडियो है मैंने खेल खेल में बनाई है, कैसी लगी आपको ये मुझे ज़रूर कमेंट करके बताना। हमेशा हर काम जो है सीरियसली नहीं करते, कभी-कभी मजाक मजाक में भी कुछ अच्छा काम हो जाता है।
दोस्तों, पुराने समय में पीतल के बर्तन, कांसे के बर्तन आम देखने को मिल जाते थे। ये बर्तन जो होते थे सेहत के हिसाब से भी बहुत अच्छे होते थे और इनकी साफ़ सफाई करते थे तो हमारी जो रसोई थी वो एकदम चमकती रहती थी। तो ये मेरे हाथ में आज इसको हम गागर कहते हैं, पीतल की गागर। इसमें हम आज से सत्तर अस्सी साल पहले जो है पानी भर के, यानी कि ये मेरी दादी सास के समय की है, तो सर्दियों में हम इसमें पानी डालकर इसी का ही पानी पीते थे। और ये जो वल्टोई होती थी या गागर होती थी, इसको हम धूप में रख देते थे। तो जो पानी होता था उसमें भी पीतल यानी कि हर मेटल का अपना अपना वो होता है, उसकी कस आ जाती थी, जिससे हमारे पेट की सभी बीमारियां जो है दूर हो जाती थी। तो आज बड़े टाइम बाद मैंने इसको साफ़ करने की सोची। तो देखिए किस तरह से मैं बहुत मेहनत करके इसको साफ़ करती हूँ। तो क्या होता था पहले एक हफ्ते में एक दिन ऐसा होता था जब हम सारे किचन के बर्तन निकाल कर राख और उसमें सरफ डालकर अच्छे से जो मांजते थे। लेकिन आजकल तो जो हमारी साब, साबुन की ये टिक्की होती है या जिसको हम कहते हैं बर्तन मांजने वाली टिक्कियाँ होती है, इसमें ऑलरेडी राख और सरफ होता है जिससे ये काफ़ी चमक जाती हैं। तो हफ्ता हफ्ते के बाद जब हम अपने बर्तन ये चमकाते थे, चाहे वो तांबे के बर्तन हो, कांसे के हों या पीतल के हों, तो उस दिन हमारी रसोई ऐसे लगती थी जैसे रसोई दिवाली मना रही है। आजकल तो गिने चुने जस्ट एक जैसे कहते हैं कि शो पीस की तरह दो चार बर्तन ही नज़र आते हैं, तो उन्हीं में ही हमारे प्राण बसे होते हैं और हम कहते हैं कि इनको ऐसे चमकाओ जैसे कि पुरानी यादों को हम ताज़ा करते हैं और मन जो है एकदम खिल सा जाता है। तो आज ऐसे ही मेरे मन में आया क्यों ना मैं अपनी इस गागर को जो मेरी दादी सास की दी हुई निशानी थी तो इसको चमकाऊं। यूँ तो हमारे घर में जैसे पहले क्या होता था, फ्लावर पॉट भी पीतल के होते थे, छोटी छोटी मूर्तियाँ भगवान जी की वो भी पीतल की कांसे की होती थी या अष्ट धातु की होती थी या पंच धातु की होती थी। तो जैसे ही वो काली होती थी हम उनको मांजते थे। तो धीरे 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 दोस्तों ये जितनी हमारी पुरानी धरोहर है, ये धरोहर ही है, धरोहर है वो ख़त्म होती गई और उसकी जगह जो है आजकल जैसे स्टील के बर्तन, फिर कांच के बर्तन, फिर बोन चाइना के बर्तन, इन सबने ले लिया था। लेकिन जितना मज़ा हमें इन बर्तनों में खाना खा के आता था उतना मज़ा वैसा नहीं आता। आज भी हम अगर किसी ऐसे होटल में चले जाएं जहां पीतल के बर्तन परोसे जाते हैं तो ऐसा लगता है कि हम पुराने समय में लौट आए हैं। थोड़े टाइम पहले हमें एक शादी का कार्ड मिला, उसमें हम इनवाइटेड थे। तो जब हम वहाँ खाना खाने के लिए पहुँचे तो देखा कि वहाँ सब पीतल के बर्तन, इवन then यानी कि चम्मच भी पीतल का, गिलास, कटोरी, प्लेट सब पीतल के। तो देखकर अपने आप को इतना अच्छा लगा जैसे हम ना पुराने समय में लौट आए हैं और हमें खाना इतना टेस्टी लग रहा था। कहने का मतलब ये है कि कोई भी ऐसी चीज़ जो कभी हमें बहुत पसंद थी, आज चाहे वो लुप्त हो गई है, लेकिन जैसे ही वो हमारे सामने आती है तो हमें उससे उतना ही प्यार होता है जितना पहले हुआ करता था। तो अब भी हमारा कभी-कभी मन करता है तो हम अंदर से पीतल के गिलास निकाल कर उसमें पानी जैसे पीते हैं, दिल करता है, या फिर जैसे आ, कुछ कुछ मेरे पास ऐसी कटोरियाँ हैं तो मैं अपने बेटी को कहती हूँ कि मुझे तो इसी में ही जो है सब्ज़ी या दाल डाल के देना। तो उसको मतलब ऐसा नहीं है कि भोजन का टेस्ट बढ़ जाता है या कम हो जाता है, लेकिन उसमें खाने से क्या होता है कि मन को ना एक तृप्ति सी मिलती है। तो देखिए बातों ही बातों में आज मैंने अपनी जो धरोहर है उसको चमका दिया है। जैसे कहते हैं ना, पहले कहते थे कि माँ बाप की आ, हमारा नाम रोशन करना, तो ऐसे ये पुराने टाइम के जो बर्तन हैं ये भी कहते हैं कि हमें कभी-कभी तो याद कर लिया करो, कभी-कभी तो हमारा भी ध्यान रख लिया करो। <laughs> मीन्स वक्त जो है वो हमेशा बीता हुआ ही अच्छा लगता है। बीते हुए वक्त को याद करके बड़ा ही सुकून मिलता है, बहुत ही शांति सी मिलती है। तो आज बातों बातों में यही मन किया कि मैं आपके साथ पुरानी चीज़ों को शेयर करूं या उनके बारे में बताऊं। तो इन इन चीज़ों से हमारा जो रिश्ता है वो जड़ों से जुड़ा हुआ है। ये रिश्ता कोई थोड़े समय का नहीं है और ना ही इन बर्तनों को जो है कभी बेचने का मन करता है। ये जान से भी प्यारी Hamari dharohar है, तो इसको हमें समेट कर ही रखना है, ना कि अपने से अलग करना है।